हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics B S C student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है, यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, linear algebra, group theory, real, complex, modern and O D P D, integral equation and numerical analysis, ये सब वेक्टर कैलकुलस सब पे वीडियोस मैंने अपलोड कर रखे, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएंगे। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लीनियर अलजेब्रा का डिस्कस कर रहा हूँ, Companion Matrix. इसमें Companion Matrix होती क्या है और क्या इसका यूजर क्यों uh, हम यहाँ पे इसको पढ़ रहे हैं, क्योंकि अगर आप I I T J A M exam दे रहे हैं या सी एस I R या GATE Exam दे रहे हैं या कोई भी गवर्नमेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं, अगर आपको इस पे बेस्ट क्वेश्चन मिलता है तो आप देखते ही इसके आंसर्स को निकाल सकते हैं। यहाँ पे मैं बताऊंगा Companion Matrix में कि कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल से कैसे Matrix लिखते हैं, Matrix से कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल कैसे लिखते हैं, कैसे हम आइगन वैल्यूज निकालते हैं, यहाँ पे कैसे इसका डिटरमिनेंट निकाल सकते हैं, कैसे इसकी मिनिमल पॉलीनोमियल और कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल निकाल सकते हैं, राइट। ये सब आज हम आपके सामने डिस्कस करने वाले हैं। सो स्टूडेंट, अगर आपके पास ये क्वेश्चन दे रखा है, आपसे ये पूछा जाए कि यार इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल क्या होगी, इसका डिटरमिनेंट क्या होगा, इसकी मिनिमल पॉलीनोमियल क्या होगी, तो हम इसको निकाल के बताता हूं, राइट। सो देखिए, अगर आपके पास ये क्वेश्चन दे रखा है तो यार इसकी जो हमारे पास कैरेक्टर मतलब कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल होगी वो lambda cube minus five lambda square minus two lambda plus का वन, ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल होगी। इसमें इसकी भी वो की वही होगी, है ना, यहाँ पे भी ये की कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल होगी माइनस का फाइव लैम्बडा स्क्वायर माइनस का टू लैम्बडा प्लस का वन। इसका जो स्टूडेंट इसका जो डिटर्मिनेंट होगा वो हमारे पास होगा determinant is of A is equal to minus one power three into one, that is equal to minus one, इसका डिटर्मिनेंट होगा। इसमें बात करें इसकी मिनिमल पॉलीनोमियल, तो इसकी जो मिनिमल पॉलीनोमियल होगी वो यही होगी जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल होगी। अब आप बात करेंगे सर यार इतना फास्ट आप कैसे कर रहे हो, तो मैं अभी आपके सामने इंट्रोडक्शन दूंगा कि Companion Matrix क्या होती है और कैसे हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल इजीली लिख सकते हैं, कैसे हम इसका डिटर्मिनेंट चुटकियों में निकाल सकते हैं। सो सुन, अगर हमारे पास कोई भी पॉल, अब आप बोलोगे सर यार कंपेनियन जो Matrix इसका कंसेप्ट की जरूरत क्या पड़ी है। अगर हमारे पास कोई भी, देखो होता क्या है कि अगर Matrix दे रखी है तो कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल निकालना बहुत ही ईजी है, है ना, आराम से आप कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल निकाल सकते हैं। पर जब हमारे पास कोई पॉलीनोमियल दे रखी है और आपसे बोलेगी यार इसकी Matrix क्या होगी, तो यार Companion Matrix का कंसेप्ट है। आप किसी भी पॉलीनोमियल की Matrix यहाँ पे लिख सकते हैं, कैसे वो हम आपको बताऊंगा। इसमें अगर हमारे पास कोई भी पॉलीनोमियल दे रखी है तो इसकी जो हमारे पास Matrix रिप्रेजेंटेशन होगा वो इस तरह से होगा। सुनिए, जो ए जीरो होगा वो यहाँ माइनस करके आएगा, फिर यहाँ पे जो इसके जितने भी हमारे पास कोएफिशिएंट्स आते जाएंगे उसको हम इस तरह से लिखते जाएंगे, सबके आगे माइनस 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 लगाते जाएंगे, राइट। एंड उसके बाद यहां से ऊपर सभी लाइन सभी जीरो जीरो होंगे और यहाँ पे हम क्या बना देंगे, इसकी एक आइडेंटिटी Matrix बना देंगे, राइट। तो ये रिप्रेजेंटेशन होता है इसकी पॉलिनोमियल का। फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगर आपके पास कोई कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल दे रखी है x power four minus three x cube plus two x square माइनस का फोर एक्स प्लस का फाइव। आपके पास ये पॉलीनोमियल दे रखी है और आपसे पूछेगा यार इसकी Matrix क्या होगी, तो यार हम आराम से इसकी Matrix बना सकते हैं, कुछ नहीं करना, बस यहां से लिखना स्टार्ट करना है। इसमें ये पांच है तो इसको माइनस करके लिखो, राइट, ये माइनस है तो ये प्लस करके लिखो, ये प्लस है तो ये माइनस करके लिखो, ये माइनस है तो ये प्लस करके लिखो, एंड यहाँ जीरो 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 आ जाएंगे। बाकी यहाँ पे हमारे पास एक यूनिट Matrix बन जाएगी, राइट। भैया ये इसका क्या हो जाएगा, Matrix हो जाएगा, राइट। इस तरह से हम इस कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल का Matrix लिख सकते हैं by the help of companion matrix concept. और बिल्कुल आप अगर इसकी पॉलीनोमियल निकाल के देखोगे तो भैया यही आएगी, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या होता है, Companion Matrix का कंसेप्ट होता है। सीधी सीधी बात है, कोई भी कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल दे रखी है उसका Matrix हम इस कंसेप्ट से बहुत ईजिली लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है, यहाँ पे आपसे दे रखा है कि यार ये एक्स क्यूब है ना प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, देखिए आप three x square plus two x plus का फोर, मान लीजिए ये हमारे पास दे रखा है और आपसे पूछिए कि यार भैया इसकी Matrix क्या होगी, राइट। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये फोर है, इसको यहाँ लिखो माइनस, यहाँ पे माइनस, जो भी यहाँ प्लस है तो माइनस लिखेंगे, राइट, ये आएगा। Then उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें जीरो जीरो, then ये आएगा वन जीरो जीरो वन। भैया थ्री क्रॉस थ्री, चूंकि हमारे पास हाईएस्ट और जो इसकी डिग्री है वो थ्री है, तो हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री की Matrix मिलेगी। अगर हाईएस्ट पावर फोर है तो फोर क्रॉस फोर की Matrix मिलेगी। आइडेंटिटी Matrix एक ऑर्डर की कम होगी, मतलब टू क्रॉस टू की आइडेंटिटी Matrix होगी यहाँ पे, राइट। ये समझने की जरूरत है, क्लियर। तो इस तरह से हम इसको इजीली निकाल सकते हैं। सो, बात करेंगे different type of companion matrix. इसमें हमारे पास अलग अलग टाइप की Companion Matrix होती है। मैं आपको सिंपल सा कंसेप्ट समझाना चाहता हूं कि कोई भी अगर हमारे पास Matrix दे रखी, मान लीजिए मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं, राइट। अगर हमारे पास ये कोई कंपेनियन, ये कोई Matrix दे रखी, मान लीजिए माइनस वन आ रहा है, ये जीरो, इसमें यार हमारे पास ये आ रहा है वन जीरो, then zero one, ये मान लीजिए ये फोर और फाइव आ रहा है, राइट। तो यार ये भी हमारे पास एक Companion Matrix है। अगर ये हमारे पास कोई Matrix दे रखी है तो इस Matrix की अलग अलग और भी कंपेनियन टाइप की Matrix हो सकती है। ये भी एक कंपेनियन है। अगर इस Matrix को ऐसे लिखा जाएगा, अगर ये Matrix हमारे पास ऐसे लिखी हुई है, है ना, मान लीजिए अगर ऐसे लिखी हुई है तो यार ये भी हमारे पास एक Companion Matrix होगी। अगर माइनस वन हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है और यहाँ हमारे पास फोर फाइव आ रहा है, then one zero zero one and zero zero, भैया ये भी हमारे पास Companion Matrix है। अगर हम बात करें यार माइनस वन यहाँ लिखा हुआ है एंड फोर फाइव यहाँ आ रहा है, देखो ये माइनस वन यहाँ आ रहा है, फोर फाइव you या four five you, minus one यहाँ आ रहा है, फोर फाइव you या फोर फाइव you, right. तो यार ये हमारे पास क्या होती है, Companion Matrix होती है। अगर हम बात करेंगे तो ये दोनों जीरो जीरो आएंगे, ये वन जीरो जीरो वन, भैया ये हमारे पास क्या होगी, कम। तो ये चारों ही Companion Matrix है, ये भी कंपेनियन, क्योंकि मैंने आपके सामने इस टाइप की प्रॉब्लम डिस्कस करी। पर अगर हमारे पास Matrix ऐसी भी दे रखी है या Matrix ऐसी भी दे रखी है या Matrix ऐसी भी दे रखी है, चारों ही हमारे पास Companion Matrix होती है। और भी अलग अलग तरीके से यहाँ पे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने अभी बताया था यहाँ पे कि different type of companion matrix, मैंने आपको बोला कि यार ये ऐसे हो सकता है या कभी कभी ये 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 पूरा यूं लिखा हुआ आ सकता है, राइट। देखो मैं आपको बताना चाहता हूं, इधर देखो आप, ये ये यहाँ पे ऐसे लिखा गया, राइट, मतलब ये सॉरी ये ऐसे लिखा हुआ गया, राइट, है ना। फिर हमारे पास ये इस तरह से लिखा, पर एक बात ध्यान देने की जरूरत है कि जो ए जीरो है उस वाली लाइन में सभी जीरो होने चाहिए, उसके बाद यहाँ पे एक आइडेंटिटी Matrix मिलनी चाहिए, राइट। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो तो यार ए जीरो वाली लाइन में सब जीरो आ रहा है, यहाँ पे आइडेंटिटी Matrix मिल रही है, क्लियर है। तो आइडेंटिटी Matrix जहां पे भी आपको एक ऑर्डर की कम आइडेंटिटी Matrix आपको मिलनी चाहिए। मान लीजिए फोर क्रॉस फोर की Companion Matrix है तो थ्री क्रॉस थ्री की आइडेंटिटी Matrix हंड्रेड परसेंट होगी उसके अंदर, राइट। तो आप समझ जाओगे कि यार ये Companion Matrix है, गेटिंग my point. तो ये ध्यान देने की जरूरत है। जैसे हमारे इसको देख रहे हैं यहाँ पे, तो ये आप देख रहे हो यार ये हमारे पास ये आ गया है ना, यहाँ पे हमारे पास ए जीरो वाले लाइन में सब जीरो जीरो आ रहा, बाकी यहाँ पे आइडेंटिटी Matrix मिल, राइट। मतलब ये हमारे पास Companion Matrix. स्टूडेंट को बड़ा कंफ्यूजन होता है कि सर हमें कैसे पता पड़ेगा ये Companion Matrix है। तो अगर हमारे पास फाइव क्रॉस फाइव की Matrix है, इसका मतलब फोर क्रॉस फोर की वहां पे एक आइडेंटिटी Matrix हंड्रेड परसेंट होगी, और जो कॉन्स्टेंट वाली ए जीरो है उस वाली लाइन में सबके सब क्या होंगे, जीरो होंगे। ये ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करेंगे student characteristic polynomial companion matrix. अभी मैंने आपको क्या बताया था, पॉलीनोमियल दे रखी और हमने Matrix बनाई। अब हम उल्टा काम करेंगे कि यार हमें Matrix दे रखी है तो क्या हम कैसे हम उसकी पॉलीनोमियल लिखते हैं, राइट। ये मैं आपको बताऊंगा। मान लीजिए हमारे पास ये दे रखा है, राइट, तो इसकी पॉलीनोमियल कैसे आएगी यार, तो कुछ नहीं करना है, एक्स पावर एन, फिर हमारे पास ये लिखेंगे यहाँ पे, मतलब ये माइनस है तो यहाँ प्लस आएगा, ये माइनस है तो ये सब हमारे पास यहाँ पॉजिटिव टर्म आती जाएगी, राइट, है ना। लास्ट में ये जो आएगा ये हमारे पास क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि अगर हमारे पास कोई Matrix दे रखी है, इधर देखिए एक Matrix लेता हूँ zero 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 three and one zero zero minus का टू, then यहाँ दे रखा है zero one zero and three, then zero zero and one and मान लीजिए यहाँ पे फाइव दे रखा है, राइट। अगर आपसे पूछे कि यार इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल हमारे पास क्या होगी, तो यार भैया टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये हमारे पास ये आएगा एक्स पावर फोर माइनस का फाइव एक्स क्यूब, ये यहाँ आएगा, है ना, ये यहाँ आएगा। फिर ये ये प्लस है तो माइनस आएगा, ये ये अब ये आएगा, देखो अब ये टर्म आएगी, पहले ये आएगा फिर ये आएगा, है ना, फिर ये आएगा माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, राइट। अब ये माइनस है तो ये प्लस आएगा, टू, एक एक पावर कम कर दे जाओ, है ना, और यहाँ प्लस है तो ये भी हमारे पास क्या आएगा, माइनस थ्री आएगा। तो ये इसकी क्या हो जाएगी, कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल हो जाएगी। तो यार इस तरह से हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल को बहुत ईजिली लिख सकते हैं, और वही मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करी है। जैसे हमारे पास ये एग्जांपल दे रखा है, आपको इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल लिखनी है तो आप आराम से लिख सकते हो यार, कुछ नहीं करना आपको, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी मैंने स्टार्ट का एग्जांपल यही था, ये आएगा हमारे पास x cube minus five x square, plus है तो माइनस आएगा, माइनस का टू एक्स, और ये माइनस है तो यहाँ पे क्या आएगा, प्लस आएगा। तो यार ये इसकी क्या आ जाएगी, कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल आ जाएगी। और ये और ये एक ही टाइप है, बस यहाँ पे ये माइनस वन यहाँ आ गया, यहाँ पे ये माइनस वन और टू फाइव उल्टा हो गया। अल्टीमेटली हमारे पास टू क्रॉस टू की आइडेंटिटी Matrix आ रही, मतलब ये हमारे पास Companion Matrix है, और ये डिक्टो Companion Matrix है, इसका सेकंड टाइप, राइट। तो इसका भी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल हमारे पास यही आएगा। अब बात करेंगे सुन minimal polynomial of companion matrix, right. तो minimal polynomial of companion matrix क्या होता है सुन, जो भी हमारे पास कंपेनियन टाइप की Matrix होती है उसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल और मिनिमल पॉलीनोमियल हमेशा सेम होती है, याद रखिए, है ना। तो जब भी हमारे पास, जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई Companion Matrix है, तो यार ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल है, तो यार इसकी मिनिमम, देखो हम जानते हैं एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर आएगा, राइट। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, अगर आप इसकी बात करेंगे यहाँ पे, तो इसमें हमारे पास ये आएगा x square minus two x plus one आएगा, ये इसकी हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल आएगी। इसको हम लिख सकते हैं यार एक्स माइनस वन का whole square, right, this is characteristic polynomial of this matrix. अगर बात करें मिनिमल पॉलीनोमियल, तो यार मिनिमल पॉलीनोमियल क्या हो सकती है, हो सकता है इसका एक फैक्टर कम हो जाए, है ना। आप बोलोगे सर यार ये भी तो इसकी मिनिमल, देखो मैंने आपको बोला कि सेम ही होगी, पर आपके मन में ऐसा हो जाए कि यार सर ये भी तो हो सकती है, तो हम चेक कर लेते हैं कि यार ये मिनिमल पॉलीनोमियल होगी कि नहीं। जहां पर भी एक्स है वहां पे ए रख के देखेंगे तो यार ए माइनस आई हमारे पास जीरो आना चाहिए, पर आप देख रहे हो यार ये आइडेंटिटी Matrix नहीं है, तो आइडेंटिटी Matrix को ए से माइनस करेंगे तो जीरो नहीं होगा, which is not equal to null matrix, है ना। इसका मतलब यार ये मिनिमल पॉलीनोमियल नहीं होगी। तो मिनिमल पॉलीनोमियल जो हमारे पास होगी वो क्या होगी स्टूडेंट, वो हमारे पास यही होगी, राइट। तो जब भी हमारे पास Companion Matrix होती है तो वहां पे मिनिमल पॉलीनोमियल और कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल दोनों ही सेम होती है, ध्यान देने की जरूरत है, है ना। फॉर एग्जांपल जैसे हमारे पास ये दे रखा है, अगर आपको इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल और मिनिमल पॉलीनोमियल लिखनी है तो आप आराम से लिख सकते हो। इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ ये Companion Matrix है, हम जानते हैं यार ये हमारे पास क्या आएगा, एक्स क्यूब, ये प्लस है तो ये माइनस का एक्स स्क्वायर आ जाएगा, इसमें ये टू है तो ये माइनस का टू एक्स आ जाएगा, और ये हमारे पास माइनस वन आएगा। This is the characteristic polynomial, और ये कि हमारे पास क्या होगी, इसकी मिनिमल पॉलीनोमियल होगी। अब बात करते हैं determinant of a companion matrix. Companion matrix का डिटरमिनेंट कैसे निकालते हैं, तो कुछ नहीं करना है, जो भी हमारे पास Companion Matrix दे रखी है उसके कांस्टेंट को पकड़ो आप, मतलब जो भी हमारे पास यहाँ जिस लाइन में जीरो जीरो आ रहा, जिस लाइन में सब जीरो जीरो आ रहा, उस लाइन का एक एलिमेंट पकड़ लो यहाँ पे, है ना, ठीक है, उस एलिमेंट को यहाँ पे लिख लो एंड आगे माइनस वन पावर एन लगा दो, बस, है ना। एन यहाँ पे ऑर्डर ऑफ the matrix है, वो इसका क्या हो जाएगा, डिटरमिनेंट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आपको ये इच्छा है कि सर इसका करके बताओ, मान लीजिए अगर हमारे पास ये कोई Matrix दे रखी है जीरो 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 माइनस का four and one zero zero three then zero one zero two and zero zero one four, मान लीजिए, या इसको ले लीजिए, इसको हम ले लेते हैं यहाँ पे सेवन ले लो, राइट। ये हमारे पास दे रखी है और आपसे पूछे कि यार इसका डिटरमिनेंट क्या होगा, we know that this is a companion matrix, right. हम जानते हैं कि इसका जो ऑर्डर है वो हमारे पास फोर आएगा, तो माइनस वन पावर फोर और ये ए जीरो ले लेंगे, राइट। तो ए जीरो हमारे पास कितना है, फोर है, तो भैया ये हमारे पास क्या आएगा, इसका आंसर आएगा, तो इसका जो डिटरमिनेंट होगा वो हमारे पास क्या होगा, फोर होगा। हाँ, ये ध्यान देने की जरूरत है कि अगर यहाँ पे बाई चांस माइनस की जगह प्लस होता, बाई चांस ये प्लस होता, तो उस वाले केस में यहाँ पे माइनस फोर लेते तो हमारे पास माइनस फोर इसका डिटरमिनेंट आ जाता है। ये ध्यान देने की जरूरत है। जो भी हम ए जीरो ले रहे हैं, मान लीजिए माइनस ए जीरो तो यहाँ प्लस ए जीरो लेना, अगर यहाँ पे प्लस ए जीरो तो यहाँ पे माइनस ए जीरो लेना, ये ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि Companion Matrix की परिभाषा में माइनस ए जीरो होता है, ध्यान देने की जरूरत है। क्लियर है, है ना, ये समझने की जरूरत है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। सो सुनिए, मैं बताना चाहता हूं कि जैसे हमारे पास ये Matrix दे रखी है, this is two cross two matrix, हमारे पास कांस्टेंट कितना आ रहा है यहाँ पे ए जीरो जो आ रहा है वो फोर आ रहा है, और ये टू क्रॉस टू की Matrix है, तो ये हमारे पास क्या आएगा, इसका डिटरमिनेंट हो जाएगा, राइट। जैसे हमारे पास ये Matrix दे रखी है, यहाँ पे जो ए जीरो आ रहा है वो माइनस टू आएगा, राइट, एंड यहाँ पे माइनस वन पावर क्यूब हो जाएगा, तो भैया ये हमारे पास क्या जाएगा, इसका डिटरमिनेंट हो जाएगा, that is हमारे पास टू इसका क्या हो जाएगा, डिटरमिनेंट होगा। तो इस तरह से यहाँ पे बहुत इजीली हम इस टाइप के Matrix का determinant, characteristic polynomial, characteristic polynomial दे रखी तो Matrix, ये सब हम निकाल सकते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं कि जब भी हमारे पास यहाँ पे कोई भी Companion Matrix होती है, उसमें टाइप्स ऑफ Companion Matrix में स्टूडेंट बड़ा कंफ्यूज होते हैं। मैं फिर से आपको समझाना चाहता हूं कि अगर हमारे पास कोई भी Matrix दे रखी है, मान लीजिए जीरो जीरो फोर दे रखा है यहाँ पे, एंड वन जीरो यहाँ पे थ्री दे रखा है, एंड जीरो वन फोर दे मान लीजिए यहाँ पे टू दे रखा है, तो इसकी जो Companion Matrix होगी वो हमारे पास क्या हो सकती है, ये टू यहाँ पे है तो सुनिए जो टू है हमारे पास इस टू यहाँ पे zero zero four and one zero three and zero one two दे रखा है, तो ये जो फोर है इस फोर को यहीं रहने दीजिए और ये टू थ्री यहाँ पे आ जाएगा। Then इसमें यहाँ पे टू के पास कौन आ रहा, वन आ रहा, तो यार वन जीरो हो जाएगा एंड जीरो वन हो जाएगा और इस लाइन में जीरो हो जाएगा। एक टाइप हमारे पास ये भी हो सकता है, या फिर इस Companion Matrix में टू यहाँ पे आ रहा है तो यार टू को अब यहाँ मतलब फोर यहाँ आ रहा है तो फोर को यहाँ ले, देखो फोर को मैंने यहाँ लिया, अब फोर को हम यहाँ ले सकते हैं, राइट। अब फोर यहाँ आ रहा है तो यार फोर यहाँ आएगा तो हम यहाँ पे इसको लिख सकते हैं थ्री टू। अब फोर वाली लाइन में दोनों जीरो होने चाहिए, ये दोनों जीरो हो जाएगा। थ्री के पास मतलब टू के पास वन आ रहा है तो टू के पास वन आ जाएगा, तो जीरो वन ये इसकी Matrix हो सकती है। या फिर हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि फोर यहाँ आ रहा है तो यार फोर थ्री टू ये ले लो, फोर वाली लाइन में सब जीरो होते हैं मतलब ये दोनों जीरो हो जाएंगे, मतलब थ्री के पास टू के पास वन आ रहा तो ये वन आ जाएगा, ये सुनिए हमारे पास वन जीरो आएगा, ये भी इसकी क्या हो जाएगी, Companion Matrix हो जाएगी। तो सुन किसी भी Matrix के Companion Matrix को हम इस तरह से यहाँ पे लिख सकते हैं इजीली, है ना। और इन चारों में से कोई भी टाइप आती है आप आराम से इसको समझ सकते हैं, बस कंसेप्ट आपको समझ में आना चाहिए। सो स्टूडेंट ये मैं आपके सामने क्वेश्चन दे रहा हूं जो कि Companion Matrix है। आपको मुझे इसका डिटर्मिनेंट बताना है कि यार इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा वो क्या आएगा और उसको सॉल्व करने में आपको कितना सेकंड्स लगा, प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइए ताकि मैं आपके सामने ऐसे कंसेप्ट्स और ऐसी ट्रिक्स और भी लेके आऊं। Thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और मुझे ये जरूर बताइए कि आपको टाइम कितना लग रहा है। लास्ट में मेरे जो शॉर्ट ट्रिक्स की वीडियोस हैं इसमें मैं नए चैनल पे काफी अच्छी शॉर्ट ट्रिक्स अपलोड कर रहा हूं, ये आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। इसमें ये मेरे लीनियर अलजेब्रा की वीडियोस हैं जो कि मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर रखी है, ये देख सकते हैं। यहाँ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching me. Please comment करके जरूर बताइए कि कितना टाइम लगा इसके डिटरमिनेंट निकालने में। धन्यवाद।